हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सबके लिए लेके आ गई हूँ aloo ke papad, क्रिस्पी, मज़ेदार। चलिए तो देखते हैं कैसे बनते हैं। ये हम, हमने आलू बॉयल कर लिए हैं। देखिए ये सब हम आलू हम लोग, हम और मम्मी दोनों लोग छील रहे हैं। इस तरह से आप छील लीजिए। ये सब आलू हम छील लेंगे, सारे गरम गरम ही छीलेंगे, जो अच्छे से छिल जाते हैं। ये हम मैसर से मैश कर लेंगे। आप पूरा अंत तक देखिएगा कि ये पापड़ कैसे बनते हैं। बिल्कुल देसी तरीके से गांव के स्टाइल में ये सारे पापड़ बनेंगे। आप देखिएगा बहुत अच्छे बनेंगे। ये सारे आलू हम देखिए मैश कर ले रहे हैं मैसर से। आप चाहें तो हाथ से भी इन्हें फोड़ सकते हैं, लेकिन हम मैसर से कर रहे हैं जिससे कोई भी गुलठी ना रह जाए, जो आलू टूट छोटा छोटा रह जाता है वो। अब इसमें देखिए मम्मी ने मिला दिया है जीरा एक चम्मच। और ये सबसे अच्छा ये नमक किस तरह से पीसेंगे आप, इसमें हम मिर्ची पिसी हुई नहीं डालेंगे, नहीं तो लाल रंग के पापड़ होंगे। ये मम्मी ने खड़े जो मिर्चें होते हैं उन्हें नमक के साथ पीसा है, तो इससे पापड़ का कलर जो है वो रेड कलर का नहीं होगा। जो लाल रंग के हो जाते हैं भुनने पर भी और बनने के बन के जब तैयार होते हैं वो। इसमें है मम्मी ने डाला है दो चम्मच सरसों का तेल। अभी आप देखिए इसे हम सिलबट्टे पे मम्मी पीस रही हैं। ये मेरी मदर इन लॉ हैं। ये सिलबट्ट ये हमारी बहुत मदद करती हैं। सिलबट्टे पर ये पीस लें, देसी स्टाइल सिलबट्टे पर पीसने से जो है एक चिकनापन आ जाता है आलू में, जो कि बहुत स्मूथ और क्रिस्पी बनाता है पापड़ को। ये हम कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन कद्दूकस करने से वो उस टाइप में पापड़ जो हमें चाहिए वो नहीं बन पाते हैं। आप इस तरीके से एक बार बना के देखिए, बहुत अच्छे बनते हैं पापड़। बहुत कोई भी उसमें ये जो आलू छोटा रह गया या गुलठी टाइप में रह जाती है वो सब नहीं रह जाती। और आलू जब भी उबाइल करें उसमें पानी कम डालें, नहीं तो जो उसका पेस्ट ये तैयार होता है डो, उसमें वो गीला तैयार होता है। हम जब पानी कम रखेंगे तो ये गीला नहीं होने पाएगा। देखिए इस तरीके से गोलियां बना लेनी है।
बना के हम थोड़े थोड़े रख लेंगे और आलू के डो को हम ढक के रखेंगे, जिससे कि उसमें जो पपड़ी पड़ जाती है ऊपर से वो ना हो। देखिए इस तरीके से बना सकते हैं पापड़। ये सब देसी तरीका है, मशीन से हमें नहीं बनाना दिखा रहे हैं। आप देसी तरीके से बनाइए, बहुत अच्छे से बनेंगे। और मशीन से तो वो फटाफट लोई ली, रखा, बन के तैयार हो गया। ये देसी स्टाइल से मम्मी बना रही हैं, बहुत अच्छे बनते हैं इस तरीके से पापड़। नहीं है मशीन तो भी हम आसानी से इन्हें बना सकते हैं। ये देखिए ये दूसरा तरीका है, इस तरीके से भी हम पापड़ को बना सकते हैं। ये हमने मम्मी ने ले लिया है, ये देखिए चकला, और ये चकले से इसको दबा दे रही हैं। इससे भी बहुत अच्छे से देखिए पापड़ बनके तैयार हो गया। ये, ये पापड़ देखिए बनके तैयार हो गया है और ये बहुत आसानी से सूखने में भी बहुत जल्दी से सूख भी जाते हैं। इन्हें मशीन में बनाने से उठा के डालिए। ये मम्मी ने ज़मीन पे ही ये पॉलीथीन बिछा दी है, उसके ऊपर ये लोई रख के चकले से दबा दे रही हैं। आप अंगूठे की उंगली की मदद से भी इन्हें फैला सकते हैं। देखिए ये पापड़ जो हैं, ये देखिए इतने सारे बनके तैयार हुए हैं। हल्के हल्के ये सूख, धूप लग रही है तो बराबर ये सूखते भी जा रहे हैं। देखिए इस तरीके से बनके तैयार हुए हैं पापड़। ये मम्मी ने एक के ऊपर एक रखा, इस तरीके से रखने से पापड़ जो है वो टेढ़े नहीं होते हैं। और ये इन्हें इसी तरह से सुखा लेना है जिससे ये कुरकुरे और टेस्टी बनेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ। Bye, take care.